छत्तीसगढ़ के संदर्भ में अस्पृश्यता का अंत, भेदभाव मिटाने तथा समानता के अधिकार के लिए पंडित सुंदरलाल शर्मा जी का नाम बहुत महत्वपूर्ण तथा अविस्मरणीय है। पंडित सुंदरलाल शर्मा जी ने यहाँ छत्तीसगढ़ में महात्मा गांधी जी के हरिजन उद्धार आंदोलन से पहले ही विभिन्न प्रकार के आंदोलन प्रारंभ कर दिए थे। इस संदर्भ में उन्होंने सन 1925 में हरिजनों को इकट्ठा कर राजीव लोचन मंदिर में प्रवेश कराने का कार्यक्रम रखा। हालांकि वो सफल नहीं हो सके और उसके बाद उन्होंने उस उन हरिजनों को रामचंद्र मंदिर में, जो कि वहीं राजीव में है, वहाँ पर प्रवेश दिलाया और साथ-साथ सभी हरिजनों को उन्होंने जनेऊ धारण करने का भी कार्यक्रम किया। तो बच्चों, आप ये सोच रहे होंगे कि मंदिर में प्रवेश कराना कौन सा बहुत बड़ा आंदोलन था। तो उस समय जो भारत की स्थिति थी वहाँ पर हरिजनों को मंदिर में प्रवेश करने का अधिकार नहीं था। तो इस तारतम्य में पंडित सुंदरलाल शर्मा जी का विशेष योगदान था। तो बच्चों, अभी तक आपने फ्रांस की क्रांति, अमेरिका में हुए मार्टिन लूथर किंग जूनियर के आंदोलन, भारत में भीमराव अंबेडकर और हमारे महात्मा गांधी जी के द्वारा किए गए प्रयास तथा छत्तीसगढ़ में पंडित सुंदरलाल शर्मा जी द्वारा किए गए प्रयास के बारे में आपने जाना। अब चलिए हम अपना अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, अधिकारों के संवैधानिक संदर्भ। यहाँ जो संवैधानिक संदर्भ जो बात आ रही है तो ये संविधान के परिप्रेक्ष्य में है। संविधान का अर्थ कानून होता है। तो बच्चों, कोई भी अधिकार का दावा सामाजिक या नैतिक रूप से चाहे कितना ही कर ले, लेकिन जब तक उसे कानून का समर्थन प्राप्त नहीं होता है उसका कोई महत्व नहीं होता है। वो तभी सफल होता है जब उसे कानून स्वीकृति दे अथवा मान्यता दे। हम ये सोचते हैं कि हमें जो अधिकार प्राप्त हैं वो पहले से रहे होंगे, हम जब जन्म लिए थे तभी से हमको ढेर सारे, यहाँ तक कि जब हम गर्भ में ही थे तभी से हमें हमारे अधिकार प्राप्त हो गए थे। लेकिन ये जो अधिकार हैं ये किसी एक देश, एक व्यक्ति या किसी एक समय की देन नहीं है, बल्कि ये तो समाज की आवश्यकताओं, मांग और उसके विचार, सामाजिक बदलावों का उत्पन्न परिणाम है। इन सामाजिक बदलावों के कारण अधिकार भी समय-समय पर अपना स्वरूप बदलते रहते हैं तथा इनका दायरा भी बढ़ता जाता है। तो बच्चों, जब इनका स्वरूप बदल रहा है तथा इनका दायरा भी बढ़ता जाता है तो अधिकार आमतौर पर उस स्थिति या अधिकारों का दर्जा हासिल करते हैं जब लोगों की आवश्यकताओं को कानूनी रूप से मान्यता दी जाए। जब तक किसी अधिकार को कानूनी रूप से मान्यता नहीं दी जाती, तब तक किसी भी अधिकार के लिए वास्तव में लोगों का राज्य के प्रति कोई भी दावा नहीं बनता है। तो बच्चों, आप समझ गए होंगे कि जो राज्य का संवैधानिक संदर्भ की जो मैं बात कर रही हूँ, इसका अर्थ है कि किसी भी अधिकार को संविधान के द्वारा मान्यता देना। यहाँ संविधान शब्द का अर्थ है जो राज्य की शासन है, उसके कानून में उल्लेखित होना, उसकी स्वीकृति होना। तो बच्चों समझ गए? चलो इसे हम एक उदाहरण से समझते हैं कि सन 2002 में भारत की संसद के द्वारा छियासीवें संविधान संशोधन में शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में स्वीकृति प्रदान की गई। तो इसके बाद क्या हुआ कि जो ये अधिकार है, कानूनी रूप से नागरिकों का मौलिक अधिकार हो गया। तो बच्चों, जब तक कोई सरकार किसी कानून को मान्यता नहीं देती, उसे स्वीकृति नहीं देती, तब तक उसका महत्व नहीं होता। और इसकी आवश्यकता इसलिए भी अधिक है क्योंकि जब ये अधिकार कानूनी रूप से स्वीकार किए जाते हैं, तब किसी देश या प्रांत के सभी समाज के लोग इसे स्वीकार कर पाते हैं। अन्यथा दो चार व्यक्ति या कुछ समूह के लोग स्वीकार करेंगे सामाजिकता या नैतिकता के नाते, अन्य लोग इसे मानने के लिए विवश नहीं होते। तो आप समझ चुके हैं कि किसी देश या किसी प्रांत के सभी समाजों के स्वीकृति के लिए का, किसी भी अधिकार की कानून के लिए स्वीकृति आवश्यक है। ठीक है बच्चों, इसे भी एक उदाहरण से समझते हैं। जैसे कि हमारा जो देश है भारत, इसकी राष्ट्रीय भाषा हिंदी है। अब ये जो हिंदी है, हिंदी प्रांत में जो मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, दिल्ली है, राजस्थान है, इन प्रांतों में तो हिंदी बोली जाती है। किंतु यदि हम साउथ की तरफ जाएं तो वहाँ पर तमिल, तेलुगु इस प्रकार की भाषा चलती है, उन्हें हिंदी नहीं आती। लेकिन हिंदी को राष्ट्रीय भाषा का दर्जा होने के कारण, उसे संविधान में स्वीकृति मिलने के कारण उस प्रदेश के लोगों को भी अपनी राष्ट्रीय भाषा मानने के लिए तैयार होना पड़ेगा और वो हिंदी सीखेंगे। इसलिए किसी भी कानून को शासन की स्वीकृति आवश्यक है। तो बच्चों, अब आप समझ चुके कि कानून कोई भी बनता है तो उसमें शासन की आवश्यकता निश्चित होनी चाहिए। इसके बाद हम अगले टॉपिक पर जाते हैं, जो है कि विश्व में पहला जो अधिकार है उसको कानूनी मान्यता कब मिली। फिर से वही इंग्लैंड, वही फ्रांस और फिर से वही अमेरिका आने वाला है। तो बच्चों, ये इंग्लैंड, अमेरिका और फ्रांस को हम इसलिए अपने इस सिलेबस में लेकर आते हैं क्योंकि जो हमारे भारत के मौलिक अधिकार हैं या संविधान में लिखित अन्य अधिकार हैं, अधिकांशतः इन्हीं देशों से प्रेरित है या इन्हीं देशों से लिए गए हैं। तो चलिए, अधिकार का जो ऐतिहासिक पहला अधिकार था वो कब हुआ, इस पर देख चर्चा करते हैं। तो बच्चों, जो अधिकारों की कानूनी मान्यता है ऐतिहासिक रूप से लगभग 800 वर्ष पुरानी है। सबसे पहले इंग्लैंड में जो वहाँ के राजा थे जिनका नाम था किंग जॉन। जी हाँ बच्चों, इंग्लैंड के उस 800 वर्ष पहले के तत्कालीन राजा का नाम था किंग जॉन
ने 1215 में।
एक अधिकार पत्र कानूनी रूप से स्वीकार किया और इस अधिकार पत्र का नाम था मैग्ना कार्टा। इस शब्द को आप ध्यान में रखेंगे बच्चों, मैग्ना कार्टा, क्योंकि ये बार-बार आएगा। तो जो उन्होंने अधिकार पत्र जारी किया था, घोषित किया था, उस पत्र का नाम था मैग्ना कार्टा। अब मैग्ना कार्टा क्या है और उसमें क्या लिखा था, चलिए देखते हैं। जो मैग्ना कार्टा था उसे अधिकारों का घोषणा पत्र कहा गया। मैग्ना कार्टा अधिकारों के घोषणा पत्र में इंग्लैंड के राजा ने वहाँ के लोगों को कुछ अधिकार दिए थे। इनमें लोगों द्वारा सीमित मात्रा में अपने प्रतिनिधियों को चुनने का अधिकार तथा साथ-साथ अपने मन से या अपनी इच्छा से व्यवसाय चुनने का अधिकार शामिल था। बहुत अधिक मात्रा में अधिकार प्रदान नहीं किए गए थे, लेकिन इसका महत्व इसलिए है क्योंकि किसी राजा द्वारा, किसी शासक के द्वारा कानूनी रूप से इस अधिकार पत्र को जारी किया गया था। ठीक है बच्चों, तो मैग्ना कार्टा क्या है आप समझ गए होंगे। चलिए अब हम अपना अगला टॉपिक पढ़ते हैं, बिल ऑफ राइट्स। अब ये बिल ऑफ राइट्स क्या है, चलिए फिर अमेरिका चलते हैं। इससे पहले हम इंग्लैंड गए थे, अब हम पुनः चलते हैं अमेरिका की ओर। तो बच्चों, जो बिल ऑफ राइट्स है वह अमेरिका के संविधान में एक कानून है। तो बच्चों, जो बिल ऑफ राइट्स है सन 1776 में इंग्लैंड से आज़ादी प्राप्त करने वाले तेरह उपनिवेशों ने अपने आप को संगठित किया और संगठित करने के बाद एक नया नाम दिया, संयुक्त राज्य अमेरिका। जी हाँ बच्चों, ये अमेरिका भी इंग्लैंड का गुलाम रह चुका है, जैसे कि हमारा भारत था, लेकिन ये सन 1776 में ही आज़ाद हो गया था। और जिन तेरह छोटे-छोटे राज्यों को, जो कि इंग्लैंड के उपनिवेश थे, इंग्लैंड ने मुक्त किया, वो सब एक हो गए और एक होकर संयुक्त राज्य अमेरिका अर्थात यूएसए के नाम से एक नया स्वतंत्र देश अपने आप को घोषित किए। अब किसी भी देश में शासन चलाने के लिए संविधान का निर्माण करना पड़ता है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका ने भी अपने देश में संविधान का निर्माण किया और इस संविधान के निर्माण के समय उसने अपने नागरिकों के लिए कुछ मौलिक अधिकार प्रदान किए। ये जो मौलिक अधिकार थे वहाँ के नागरिकों को स्वतंत्रता का अधिकार प्रदान करते थे, समानता का और शोषण के विरुद्ध कुछ अधिकार प्रदान करते थे। तो बच्चों, बिल ऑफ राइट्स क्या है? जो बिल ऑफ राइट्स है, जब अमेरिका ने अपना संविधान बनाया तब उसी संविधान में बिल ऑफ राइट्स के नाम से अपने नागरिकों को कानूनी रूप से कई मौलिक अधिकार प्रदान किया। इन अधिकारों में स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार और संपत्ति रखने का भी अधिकार था। तो बिल ऑफ राइट्स समझ आया बच्चों? पुनः रिपीट करती हूँ, अमेरिका का जो मौलिक अधिकार था उसे बिल ऑफ राइट्स कहा जाता है। ये जो बिल ऑफ राइट्स है, इसे भी, इस शब्द को भी आप ध्यान रखेंगे, क्योंकि आगे जब हम भारत का मौलिक अधिकार पढ़ेंगे तब इस मैग्ना कार्टा शब्द जो कि इंग्लैंड के किंग के द्वारा दिया गया था एक अधिकार पत्र, तथा ये जो बिल ऑफ राइट्स है जो कि अमेरिका का मौलिक अधिकार है, इन दोनों की अवधारणा वहाँ पर आएगी। तो पुनः फिर से रिपीट करेंगे, बिल ऑफ राइट्स और मैग्ना कार्टा। ठीक है बच्चों, ये समझ आ गया। तो अब हम पुनः आगे बढ़ते हैं और हम इस बार फिर से चलते हैं फ्रांस की ओर। तो जो फ्रांस है, फ्रांस के बारे में इससे पहले मैं आपको बता चुकी हूँ कि जो सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति हुई, आप सब भली भांति परिचित हैं, क्योंकि इतिहास के नौवीं कक्षा के अध्याय में भी आप फ्रांसीसी क्रांति के बारे में पढ़े हैं और इसके साथ साथ मैंने भी आपको पुनः इसका रिवीजन करवाया था। अब देखिए फिर से सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति आ गई। तो इस सत्रह के डेट को आप भूलेंगे नहीं और ये बार बार आएगा और ये बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जब आप कक्षा नौवीं की परीक्षा दिलाते हैं तो उसके लिए तो ये इम्पोर्टेंट है ही है। उसके साथ साथ जब आप प्रयास या फिर किसी अन्य कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए जाते हैं तो भी ये डेट्स हमें याद होने चाहिए। तो सत्रह सौ नवासी की जो फ्रांसीसी क्रांति है, क्या थी? पुनः रिवाइज रिवाइज करते हैं। जो सत्रह सौ नवासी में होने वाली जो फ्रांसीसी क्रांति थी, उसके पश्चात फ्रांस के लोगों ने अधिकारों का एक घोषणा पत्र जारी किया, जिसमें कई अधिकारों को मान्यता दी गई। इन अधिकारों में पुनः वही रिपीट, स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार तथा दासों के शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रदान किया गया। फ्रांसीसी लोगों के लिए अधिकारों का जो घोषणा पत्र जारी हुआ था, वह एक आदर्श था, बाकी देशों के लिए आइडियल था। अतः बच्चों, जो फ्रांस के लोग थे, उनके घोषणा पत्र जारी होने के बाद जो विश्व के अन्य लोकतंत्रात्मक देश थे, उन्होंने भी अपने नागरिकों के लिए विभिन्न प्रकार के घोषणा पत्र या अधिकार पत्र जारी किए। तो इस प्रकार से किसी भी देश में अधिकारों का घोषणा पत्र जारी हुआ और इन अधिकारों के समूह को संविधान या कॉन्स्टिट्यूशन नाम दिया गया। तो बच्चों, अब एक आपके सामने नया शब्द आ रहा है, संविधान या कॉन्स्टिट्यूशन। ये वास्तव में ये कॉन्स्टिट्यूशन या संविधान क्या है, हम भी पढ़ते हैं। 26 जनवरी सन 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ था। तो संविधान क्या है, चलिए इस शब्द पर थोड़ा सा चर्चा करें। संविधान किसी देश की ऐसी सर्वोच्च स्थिति होती है जिसके माध्यम से उस देश का शासन प्रशासन संचालित होता है तथा संविधान की सर्वोच्चता इस बात से लगाई जा सकती है कि वह किसी देश में उपस्थित अन्य कानूनों, नियमों, विनियमों आदि की तुलना में प्राथमिक होता है। और इसे, क्योंकि ये शाब्दिक जो अर्थ है इसका थोड़ा क्लिष्ट लग रहा है, तो इसे हम और आसान करके समझते हैं कि जो संविधान है, संविधान शब्द जो है, अगर इसका संधि विग्रह करें तो सम धन विधान शब्द से मिलकर बना है। तो ये जो सम धन विधान शब्द है, इसका अर्थ होता है विधियों का समुच्चय। और विधि का अर्थ मैंने बच्चों आपको पहले ही बताया है कि कानून, विधि का अर्थ होता है कानून। तो संविधान एक ऐसा ग्रंथ या ऐसा घोषणा पत्र है जो कि शासन के द्वारा बनाया जाता है, जिसमें बहुत सारी विधियाँ अर्थात नियमों का उल्लेख हो, उसका समूह हो, उसका समुच्चय हो।
और इन विधियों के द्वारा ही किसी भी देश का जो शासन है वो अभिशासित होता है, अर्थात उन संविधान के आधार पर ही उस देश का शासन चलता है। तो बच्चों, संविधान की अवधारणा समझ आई होगी। और ये जो संविधान होते हैं ये लिखित भी होते हैं और मौखिक भी हो सकते हैं। ये जो भारत का संविधान है लिखित रूप में विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। यहाँ भारत के संविधान में एक आम नागरिक से लेकर के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, अन्य संवैधानिक जो पद हैं, मुख्यमंत्री, कलेक्टर इत्यादि का आ, उनके कर्तव्य, उनके अधिकार, उनकी शक्तियों की सीमाएं सब चीज़ उल्लेखित है और उसी के अनुसार कोई भी व्यक्ति अपना कार्य, अपनी जिम्मेदारी पूर्ण कर सकता है, एक दूसरे के अधिकारों का हनन किए बिना ये करते हैं। तो बच्चों, संविधान समझ आया होगा आपको। फिर अब पुनः हम चलते हैं अपने जो मेन टॉपिक है, जिसे हम इस पाठ में पढ़ने वाले हैं, वे है हमारे भारत के संविधान में उल्लेखित मौलिक अधिकार। तो बच्चों चलिए अब हम पढ़ते हैं मौलिक अधिकार। बच्चों, अभी मैंने संविधान के बारे में बताया और मैंने ये भी बताया कि जो संविधान है, भारत का जो संविधान है लिखित रूप में विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। इस हमारे भारत के संविधान में कुल 25 भाग, 12 अनुसूचियां तथा तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद हैं। और ये जो संविधान के जो मैंने अभी भागों का जिक्र किया, मूल रूप से जब वह सन 1950 में बना था तब इसमें इतने भाग और अनुच्छेद नहीं थे। उस उस समय वहाँ कुल 22 भाग तथा आठ अनुसूचियां सम्मिलित थी, तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद थे और अभी भी तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद हैं, लेकिन इन अनुच्छेदों के अंतर्गत कुछ सब आर्टिकल्स, इन अनुच्छेदों को आर्टिकल्स कहा जाता है। तो टोटल तीन सौ पंचानबे, थ्री नाइन्टी फाइव आर्टिकल्स हमारे भारत के संविधान में हैं और इन 395 आर्टिकल्स के अंतर्गत और कुछ सब आर्टिकल्स को जोड़ा गया है, जिसके कारण अब कुल मिला के 470 से भी अधिक आर्टिकल्स जुड़ चुके हैं। तो बच्चों, पुनः मैं रिपीट करती हूँ कि जो वर्तमान स्थिति में कुल कितने भाग, कितनी अनुसूचियाँ तथा कितने अनुच्छेद हैं। तो हमारे भारत के संविधान में कुल 25 भाग, 12 अनुसूचियाँ तथा तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद हैं। और जब संविधान बना था तब कुल 22 भाग, 8 अनुसूचियां तथा तीन सौ पंचानबे अनुच्छेद थे। तो डिफरेंट समझ आया बच्चों, कुल तीन भाग बढ़ चुके हैं, 22 से 25 हो चुके हैं और अनुसूचियां जो है वो चार अनुसूचियां बढ़ चुकी हैं।
तो अब हम जो हमारा मेन पॉइंट था मौलिक अधिकार पर आते हैं। तो संविधान के 22 भाग में से जो तीसरा भाग है उसमें मौलिक अधिकारों का वर्णन है और इस तीसरे भाग के कुल 12 से लेकर के 35वें अनुच्छेद तक हमारे मौलिक अधिकारों का विवरण दिया हुआ है। इतना अगर समझ चुके हैं बच्चे तो चलिए फिलहाल हम ये जानते हैं कि मौलिक अधिकार होते क्या हैं। हमारे संविधान में बहुत सारे अधिकार हैं, लेकिन इस बारह बारहवें आर्टिकल से लेकर के पैंतीसवें आर्टिकल तक वर्णित जो अधिकार हैं उन्हें ही मौलिक अधिकार या फंडामेंटल राइट्स क्यों कहा जाता है, चलिए देखते हैं। मौलिक अधिकार को मौलिक अधिकार इसलिए कहा जाता है क्योंकि संविधान में वर्णित अन्य अधिकारों की तरह सामान्य स्थिति में सरकार द्वारा भी इन्हें सीमित या कम नहीं किया जा सकता। और यदि किसी स्थिति में किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकार का हनन होता है तो वह व्यक्ति सीधे हाई कोर्ट या सर्वोच्च न्यायालय अर्थात सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दे सकता है। अन्य कानूनों के लिए हाई कोर्ट में आप सीधे अर्जी दायर नहीं कर सकते, लेकिन भारत का जो संविधान है उसने इस बात की व्यवस्था की है कि किसी भी हालत में किसी व्यक्ति के जो मौलिक अधिकार है उसका हनन नहीं होना चाहिए। और इन केस किसी शासक के द्वारा, किसी संघ के द्वारा, किसी समूह के द्वारा या किसी राज्य के द्वारा या किसी व्यक्ति के द्वारा किसी अन्य व्यक्ति का किसी भी प्रकार से अगर मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है तो वो व्यक्ति सीधे हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा दर्ज कर सकता है। तो बच्चों, आप इसका महत्व समझ चुके होंगे कि ये मौलिक अधिकार या बुनियादी अधिकार क्यों हैं। ठीक है बच्चों, तो अब हम आगे बढ़ते हैं। ये वे अधिकार हैं जिसे कोई भी आपसे छीन नहीं सकता, यहाँ तक कि शासन भी आपको इससे छीन नहीं सकती। आपातकाल में आ, कुछ परिस्थितियों में आपातकाल में ये अधिकार कम कर दिए जाते हैं, लेकिन खत्म नहीं किए जा सकते। मौलिक अधिकार जो है संविधान के भाग तीन में वर्णित है। ये बात कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछता है कि मौलिक अधिकार किस भाग में वर्णित है, तो मौलिक अधिकार भाग तीन में वर्णित है। मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया है, तो इससे पहले मैंने आपको बताया था बिल ऑफ राइट्स के बारे में, जो कि अमेरिका का मौलिक अधिकार था। तो बच्चों, ये जो भारत का मौलिक अधिकार है ये अमेरिका के बिल ऑफ राइट्स से लिया गया है। थोड़े बहुत संशोधन करके हमारे भारत के मौलिक अधिकारों में इसे प्रयोग किया गया। इसके बाद जो मैग्ना कार्टा की मैंने बात की थी कि मैग्ना कार्टा शब्द कहाँ से आ रहा है, तो जो भारत का जो मौलिक अधिकार है इसे ही भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। हमारे संविधान में जैसे हमने बिल ऑफ राइट्स मौलिक अधिकार जो है वो भारत के लिए लिया, वैसे ही हमारे भारत के संविधान में बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो फ्रांस और इंग्लैंड से ली गई हैं। जैसे भारत का जो संसदीय प्रणाली है वह किससे लिया गया है, ये भी प्रश्न आता है। तो जो संसदीय प्रणाली है वह इंग्लैंड से लिया गया है। जैसे हमारे भारत में लोकसभा और राज्यसभा है, राज्यसभा उच्च सदन होता है और लोकसभा निम्न सदन को कहा जाता है। उसी प्रकार इंग्लैंड की संसद को पार्लियामेंट कहा जाता है और पार्लियामेंट में जो लोकसभा है मतलब निम्न सदन है उसे हाउस ऑफ कॉमन्स और जो उच्च सदन है उसे हाउस ऑफ लॉर्ड्स कहा जाता है। तो बच्चों, आपका जो मौलिक अधिकार की अवधारणा अब समझ बन चुकी होगी कि मौलिक अधिकार ऐसे अधिकार हैं जिसे कोई छीन नहीं सकता, यहाँ तक कि उस देश का शासन या राज्य या शासक कोई भी आपसे छीन नहीं सकता और इसे जो है सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय से संरक्षण प्राप्त है। और मौलिक अधिकार जो है बिल ऑफ राइट्स अर्थात अमेरिका से लिया गया है और मौलिक अधिकार से संबंधित मैग्ना कार्टा जो कि इंग्लैंड के द्वारा जो अधिकार पत्र था उससे लिया गया है। तो भारत के संविधान का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? भारत के संविधान का मैग्ना कार्टा संविधान के भाग तीन जो कि मौलिक अधिकारों से संबंधित है उसे कहा जाता है। इस प्रश्न का आप उत्तर दे सकेंगे। चलिए बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं और और भारत के संविधान में कौन-कौन से मौलिक अधिकार हैं उसका अध्ययन करते हैं। तो चलिए देखते हैं। भारत के संविधान में कुल छह मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं। कौन-कौन से हैं वो? पहला है समता का अधिकार, दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, पांचवा संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार तथा छठवां है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो कुल छह अधिकार प्राप्त हैं। कौन-कौन से? समानता का अधिकार, दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार, चौथा धर्म का अधिकार, पांचवा संस्कृति और शिक्षा का अधिकार और छठवां है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ये जो अधिकार हैं कुल छह हैं, लेकिन ये अलग-अलग आर्टिकल्स में वर्णित हैं। तो जो पहला समानता का अधिकार है वह कुल चौदह से लेके अठारहवें आर्टिकल, जिसे हम अनुच्छेद कहते हैं, चौदह से लेकर अठारहवें अनुच्छेद तक वर्णित है।
फिर जो दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार है, वह 19 से लेकर 22वें अनुच्छेद तक वर्णित है। उसके बाद शोषण के विरुद्ध अधिकार आता है, ये तेईसवें और चौबीसवें अनुच्छेद में वर्णित है। और धर्म की स्वतंत्रता का जो अधिकार आता है, वह 25 से लेकर 28वें अनुच्छेद तक वर्णित है। इसके बाद जो संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार हैं, वो उनतीसवें और तीसवें अनुच्छेद में वर्णित है। और इसके बाद आता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, तो यह अनुच्छेद 32 अर्थात 32 में वर्णित है। अब आप सोच रहे होंगे बच्चों कि इतने सारे मैंने अनुच्छेद बताए, उसमें से इकतीसवां अनुच्छेद तो मैडम ने बताया नहीं, तो वो कहाँ गया? जो इकतीसवां अनुच्छेद था, जब हमारा संविधान लागू हुआ था 1950 में, बच्चों 26 नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान संविधान सभा के द्वारा पारित हो चुका था और 26 जनवरी सन 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ था। जब हमारे देश में संविधान लागू हुआ था उस समय कुल सात मौलिक अधिकार थे और जो संपत्ति का अधिकार है वह सातवां मौलिक अधिकार था, उसे आर्टिकल 31 में रखा गया था। अभी मैंने जो आपको आर्टिकल्स अधिकार के साथ बताए उसमें 31, उसमें जो है संस्कृति और शिक्षा के अधिकार 29 और 30 के बाद सीधे संवैधानिक उपचारों का अधिकार अर्थात अनुच्छेद 32 आ गया था और 31 जो है उस स्थान पर अब नहीं है। तो ये जो 31 संपत्ति का अधिकार था इसे चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा सन 1978 में मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया। कब हटाया गया बच्चों? सन 1978 में। और कौन सा संवैधानिक संशोधन था यह? तो यह है चवालीसवां संवैधानिक संशोधन। ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि किस संवैधानिक संशोधन में संपत्ति के अधिकार को हटाया गया, तो उत्तर है उसका चवालीसवां संशोधन विधेयक था ये। फिर इसके बाद अब जब इसे हटा दिया गया तो क्या ये कानून खत्म हो गया? नहीं बच्चों, ये मौलिक अधिकार अब नहीं है, लेकिन ये विधि का कानून में सम्मिलित है। और हमारे संविधान के जो भाग 12 है, मौलिक अधिकार भाग 3 में है, और अब ये जो संपत्ति का अधिकार है उसे भाग 12 के तीन सौ ए के तहत कानूनी अधिकार बना दिया गया है। तो ये संपत्ति का अधिकार कहाँ गया? हमारे संविधान के बारहवें भाग के 300 ए अनुच्छेद या आर्टिकल में अब ये उपस्थित है और अब ये मौलिक अधिकार ना होकर के कानूनी अधिकार है। तो बच्चों, कानूनी अधिकार और मौलिक अधिकार में कुछ अंतर होता होगा। तो जैसा कि मैंने बताया कि जो मौलिक अधिकार है वो सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा तथा उच्च न्यायालय के द्वारा क्या है, संरक्षित है। लेकिन कानून का अधिकार के प्रति भी आप दावा जारी कर सकते हैं, लेकिन सीधे इसमें हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई नहीं कर सकते, बल्कि निचले स्तर के कोर्ट या न्यायालय से इसकी सुनवाई होती है। और जब आपको न्याय नहीं मिलता है तो फिर उस अदालत के अगेंस्ट हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा दायर किया जा सकता है। ठीक है बच्चों, तो अब आपने मौलिक अधिकार क्या है और कौन-कौन से मौलिक अधिकार संविधान द्वारा हमारे भारत के संविधान में प्रदत्त है, आपने इस चीज़ की जानकारी मिली। अब ये आपको जो छह अधिकार, ये छह के छह आपको याद होना चाहिए। तो इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ जिससे आप इसे जल्दी याद कर सकें। समस्त शोध संस्कृति के उपचार के लिए किए जाते हैं। समस्त शोध संस्कृति के उपचार के लिए किए जाते हैं। अब देखिए ये क्या हो गया मैडम, आप समस्त शोध संस्कृति के उपचार के लिए किए जाते हैं बता रही हैं। तो चलिए इसके शब्द पे आते हैं, फिर आपको समझ आ जाएगा और आपको सारे छह के छह अधिकार एक जुबान में याद हो जाएगा। समस्त जो शब्द दिख रहा है इसमें सम और इस्त को अलग करिए। सम से समता का अधिकार और इस्त से स्वतंत्रता का अधिकार। फिर जो अगला शब्द है शोध, इस शोध में शो को अलग करिए और धा को अलग करिए। सो से हो जाएगा शोषण का अधिकार और धा से हो जाएगा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। फिर इसके बाद शब्द आता है संस्कृति। तो जो संस्कृति है, संस्कृति वह शिक्षा संबंधी अधिकार से संबंधित है। और इसके बाद आता है उपचार। तो जो उपचार शब्द है संवैधानिक उपचारों से संबंधित है। तो बच्चों समस्त शोध संस्कृति के उपचार के लिए किया जाता है। इसमें आप जो है मौलिक अधिकारों को क्रमशः याद कर सकते हैं। और ये जो मौलिक अधिकार है क्रम से ही याद किया जाना चाहिए, क्योंकि जब आप परीक्षा में बैठेंगे तो इन्हें क्रमशः ही लिखना होता है। उस अदालत के अगेंस्ट हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा दायर किया जा सकता है। ठीक है बच्चों, तो अब आपने मौलिक अधिकार क्या है और कौन-कौन से मौलिक अधिकार संविधान द्वारा हमारे भारत के संविधान में प्रदत्त है, आपने इस चीज़ की जानकारी मिली।
अब ये आपको जो छह अधिकार, ये छह के छह आपको याद होना चाहिए। तो इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ जिससे आप इसे जल्दी याद कर सकें। तो बच्चों चलो देखते हैं ये ट्रिक क्या है। <clears throat> इसके लिए आप एक ट्रिकी शब्द याद रखेंगे, समस्त शोध संस्कृति के उपचार के लिए किए जाते हैं। अब देखिए ये क्या हो गया मैडम, आप समस्त शोध संस्कृति के उपचार के लिए किए जाते हैं बता रही हैं। तो चलिए इसके शब्द पे आते हैं, फिर आपको समझ आ जाएगा और आपको सारे छह के छह अधिकार एक जुबान में याद हो जाएगा। समस्त जो शब्द दिख रहा है इसमें सम और इस्त को अलग करिए। सम से समता का अधिकार और इस्त से स्वतंत्रता का अधिकार। फिर जो अगला शब्द है शोध, इस शोध में शो को अलग करिए और धा को अलग करिए। सो से हो जाएगा शोषण का अधिकार और धा से हो जाएगा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। फिर इसके बाद शब्द आता है संस्कृति। तो जो संस्कृति है, संस्कृति वह शिक्षा संबंधी अधिकार से संबंधित है। और इसके बाद आता है उपचार। तो जो उपचार शब्द है संवैधानिक उपचारों से संबंधित है। तो बच्चों समस्त शोध संस्कृति के उपचार के लिए किया जाता है। इसमें आप जो है मौलिक अधिकारों को क्रमशः याद कर सकते हैं। और ये जो मौलिक अधिकार है क्रम से ही याद किया जाना चाहिए, क्योंकि जब आप परीक्षा में बैठेंगे तो इन्हें क्रमशः ही लिखना होता है।